तो फ्रेंड्स देखिए, जेएसएससी ने इतनी रात को नोटिस जारी करता है कि क्या बताएं, ठीक है। बहुत रात को आज छः बजे छः दिसंबर को ये नोटिस जारी किया है। और ये नोटिस है आपका झारखंड नगर पालिका सेवा संवर्ग संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा की, ठीक है। और जो कि परीक्षा पर डायरेक्टली आपका result आ गया है, ठीक है, देख लीजिए। तो क्या बताएं अब इसका हाल सब कोई जानते ही हैं। <laughs> होगा होगा सब होगा, सबका फैसला होगा। तो देखिए, झारखंड नगर पालिका सेवा संवर्ग संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 विज्ञापन संख्या के अंतर्गत गार्डन अधीक्षक, veterinary officer, sanitary and food inspector, sanitary supervisor, राजस्व निरीक्षक एवं विधि सहायक के पदों पर मेधा क्रम अनुसार चयनित अभ्यर्थियों का क्रमांक, मतलब ये आपका डायरेक्टली रोल नंबर है, ठीक है, अनुक्रमांक वार परीक्षा फल निम्नवत प्रकाशित किया जाता है। तो यहाँ पे देखिए कितना कटअप गया है, कोई मालूम नहीं, कोई माए बाप नहीं है इसका। राजस्व निरीक्षक, ठीक है, इसमें इकहत्तर कैंडिडेट यहाँ पे सिलेक्टेड दिखाए जा रहे हैं। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे अगला, तो कैटेगरी वाइज किया गया है, पहला जनरल से, फिर आपका अनुसूचित जनजाति यानी कि एसटी, देन है आपका एससी से पंद्रह, ठीक है, एसटी से पैंतालीस, और बीसी टू से दस है, बीसी वन से पंद्रह है, ईडब्ल्यूएस से अठारह। फिर है आपका यहाँ पे गार्डन अधीक्षक की, ठीक है, इसमें देखिए तो जनरल से चार गो है, फिर आपका एसटी से तीन गो है, एससी से एक है, ईडब्ल्यूएस से एक है, ठीक है। आगे देख लेते हैं तो फिर है आपका वेटनरी ऑफिसर। वेटनरी ऑफिसर में देखिए तो आपको यहाँ पे शो कर रहा है वेटनरी ऑफिसर, इसमें आपका टोटल कितना है, तो कुल पाँच गो है जनरल से। एसटी से बात करें तो यहाँ पे दो गो है एसटी से, ठीक है, एससी एक और, और अत्यंत पिछड़ा वर्ग यानी कि बीसी वन से आपका एक गो है। फिर है आपका सैनिटरी इंस्पेक्टर और sorry sanitary and food inspector, ठीक है, तो यहाँ पे आपका जनरल से छः गो है, एसटी से तीन, और फिर आपका आता है अत्यंत पिछड़ा वर्ग, ठीक है, यानी कि बीसी वन, इसमें आपके दो गो हैं और ईडब्ल्यूएस में एक गो है। फिर सैनिटरी सुपरवाइज़र और इसमें टोटल जनरल से बयालीस, ठीक है। फिर आपका पद विधि सहायक यहाँ पे अठारह है, अनुसूचित जनजाति यानी कि एसटी से बारह है, और फिर आपका एससी से पाँच, बीसी टू से तीन, बीसी वन से तीन, और फिर आपका ईडब्ल्यूएस से तीन, ठीक है। और यहाँ पे तीन पेज का PDF है और लास्ट में बोला गया है कि कुल रिक्ति के सापेक्ष लंबित सभी पदों के अंतिम परीक्षा फल प्रकाशन के उपरांत सभी पदों के लिए कोटिवार अंतिम चयनित अभ्यर्थी का प्राप्तांक प्रकाशित किया जाएगा।
ठीक है। तो देखिए मतलब अब आप लोग कमेंट में बताइए क्या करना चाहिए। <laughs> वैसे सीजीएल का तो सब कोई हाल जानते हैं ना, कटअप जारी किया गया, ना नॉर्मलाइजिंग मार्क्स जारी किया गया, ना हमें ऑब्जेक्शन करने का टाइम दिया गया, ठीक है। और डायरेक्टली आंसर की के बाद तुरंत result जारी किया गया और गजा गज गजा गज एकदम कोई जानिएगा मशीन चल रहा है, ठीक है। मतलब सब कुछ अनैतिक हो रहा है, चल तो रहा है सब कुछ बहुत फास्ट, लेकिन बिना कोई नियम कानून से, ठीक है। तो इसका ज़रूर विरोध होना चाहिए। और PDF वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ।